चलिए आज बनाते हैं अरबी के पत्तों की सब्ज़ी। तो यहाँ पे सबसे पहले मैंने अरबी के पत्ते ले लिए हैं एंड सभी पत्तों को पीछे से इस तरीके से कट कर लेंगे, जैसे मैंने आपको वीडियो में दिखाया है। नाइफ़ की हेल्प से अच्छे से कट कर लेंगे। फिर सभी पत्ते को मैंने पानी से अच्छे से धो लिया है। तो हम एक बेसन का बैटर बनाएँगे। उसके लिए एक बाउल में बेसन, सॉल्ट टू टेस्ट, हल्दी पाउडर, रेड चिली पाउडर, जीरा पाउडर, हाफ टेबल स्पून धनिया पाउडर, एक टेबल स्पून जिंजर गार्लिक पेस्ट और एक नींबू निचोड़ कर उसमें थोड़ा थोड़ा पानी ऐड कर कर एक मीडियम थिक कंसिस्टेंसी का बैटर रेडी कर लेंगे। फिर एक पत्ते के ऊपर बैटर को लगा देंगे और सेम प्रोसेस से सभी पत्ते पे बैटर लगा देंगे इस तरीके से। पहले एक पत्ता रखेंगे, उस पर बैटर को अच्छे से फैला देंगे इस तरीके से। आप हाथों की हेल्प से भी कर सकते हैं। उसके बाद हम लोग दूसरे पत्ते को रखेंगे और सेम प्रोसेस करेंगे। अगेन आठ से नौ पत्ता लेंगे और सेम प्रोसेस से बैटर हम लोग लगा लेंगे। अब यहाँ पे जैसे मैंने आपको वीडियो में दिखाया है, इस तरीके से हम फोल्ड कर लेंगे। दोनों साइड से फोल्ड करेंगे, इसके ऊपर भी हम लोग बैटर को लगा लेंगे, के बैटर को लगा लेंगे अच्छे से। उसके बाद नीचे से हम लोग फोल्ड करना स्टार्ट करेंगे। हम यहाँ पे इसे बॉईल करेंगे, इसीलिए मैं यहाँ पे धागे से फोल्ड कर रही हूँ। अगर आप स्टीम कर रहे हैं तो फोल्ड करने की मतलब बांधने की ज़रूरत नहीं है। अगर क्योंकि हम बॉईल कर रहे हैं तो बॉईल करने में खुलने का डर होता है, इसीलिए इसे धागे से दो दो बार हम बांध लेंगे। तो यहाँ पे ये हमारा बंद के रेडी हो चुका है। अब हमने ऑलरेडी यहाँ पे पानी को बॉईल करने के लिए रख दिया था कढ़ाई में। जैसी पानी उबाल आने लगे, जब उबाल आए तो उसके बाद हम लोग तीन मैंने यहाँ पे रोल करके रखा हुआ है, उसको हम लोग इसमें डाल देंगे और 10 मिनट तक बॉईल कर लेंगे। यहाँ पे 5 मिनट एक साइड से बॉईल करना है, फिर हम इसे पलट लेंगे और 5 मिनट दूसरी साइड से बॉईल कर लेंगे। दोनों साइड जब अच्छे से 10 मिनट बॉईल हो जाए फिर हम इसे एक अलग प्लेट में निकाल लेंगे। प्लेट में निकालने के बाद जो एक्स्ट्रा पानी है ना, आप इसे भी निकाल दें या फिर निकालने के 5 मिनट के बाद आप जितने भी रोल्स है उसको दूसरे प्लेट में ट्रांसफ़र कर दें। तो और उसके बाद हम इसे अच्छे से ठंडा कर लेंगे। गरम गरम में आपकी हाथें इसमें जल जाएगी, इसलिए पहले आप इसे ठंडा कर लें। उसके बाद हम इसे इस तरीके से पीसेस में कट कर लेंगे। तो यहाँ पे ये देखिए, मैं एक कट करके आपको दिखाती हूँ। बेसन का बैटर भी अच्छे से लग चुका है, प्लस ये पत्ते भी अच्छे से दिख रहे हैं और इसका राउंड जो सर्कल राउंड है वो भी बहुत अच्छा दिख रहा है।
यहाँ पे हम
हमने सभी पत्तों को अच्छे से कट कर लिया है और सभी को पीसेस को रख दिया है। अब हम इसे फ्राई करेंगे। तो फ्राई करने के लिए यहाँ पे मैंने कढ़ाई में सरसों को तेल को अच्छे से गर्म कर लिया। हाई फ्लेम पे हम इसे पहले तो डाल देंगे, उसके बाद मीडियम फ्लेम पे हम दोनों साइड से लाल होने तक क्रिस्पी ब्राउन कर लेंगे।
तो यहाँ पे ये देखिए एक साइड से हमारा लाल हो चुका है। अब हम पलट लेंगे और इसे दूसरे साइड से भी हम फ्राई कर लेंगे, क्योंकि हमने बॉईल किया है तो ऑलमोस्ट 80 टू 90 परसेंट हमारा पक चुका है। तो बस हमें इसे ब्राउन कलर देना है।
क्रिस्पी
तो ये देखिए हमारा दोनों साइड से अच्छे से लाल हो चुका है। अब हम इसे एक अलग प्लेट में निकाल लेते हैं। तो यहाँ पे सभी जो पकौड़े आप बोल सकते हो ये हमारा रेडी हो चुका है। अब हम इसकी ग्रेवी लगा लेते हैं। तो ग्रेवी लगाने के लिए यहाँ पे हम मिक्सर जार लेंगे, टेबल स्पून सरसों, एक छोटी टेबल स्पून काली मिर्च यानी कि गोल की, उसके बाद दो से तीन लाल मिर्च, ये अपने श्रद्धा अनुसार जितनी आपको तीखी पसंद है।
एक
फिर अब हम इसमें डालेंगे पंद्रह से बीस लहसुन की कलियाँ, क्योंकि लहसुन का टेस्ट ही बहुत अच्छा आता है इसमें। उसके बाद एक छोटी टेबल स्पून जीरा, हाफ कप पानी ऐड करके अच्छे से पीस लेंगे। तो हमारा ये पेस्ट बनकर रेडी हो चुका है। अब वापस से चलते ग्रेवी बनाने के लिए। तो यहाँ पे मैंने वही तेल लिया है जिसमें हमने फ्राई किया था, सेम क्वांटिटी तेल की रहेगी। और उसके बाद जो हमने अभी पेस्ट रेडी किया है इसमें डाल देंगे। लो फ्लेम पे आप डालिएगा, नहीं तो बहुत छींटे पड़ने वाले हैं आपको। डालने के बाद इसे एक से दो मिनट अच्छे से मिक्स कर लेंगे। फिर हम इसमें स्वाद अनुसार नमक डाल देंगे। नमक आप ध्यान से डालिएगा क्योंकि हमने पकौड़े में भी नमक डाला था। तो यहाँ पे नमक डाल के दो से तीन minute low to medium flame पे अच्छे से भून लेंगे। उसके बाद इसमें सभी मसाले डालेंगे। तो मसाले में हमने यहाँ पे यूज़ किया हल्दी पाउडर, लाल मिर्च पाउडर, रोस्टेड जीरा पाउडर पाउडर और धनिया पाउडर। उस डालकर सभी को अच्छे से मिक्स कर लेंगे। यहाँ पे लो टू मीडियम फ्लेम पे करना है कम से कम पाँच से छः मिनट तक, या जब तक उसका मॉइस्चर अच्छे से सूख ना जाए। तो यहाँ पे ये देखिए हमारा एकदम मसाला सूख कर रेडी हो चुका है। अब थोड़ा थोड़ा पानी ऐड करके हम तो पहले इसे और अच्छे से दो तीन मिनट फ्राई कर लेंगे। उसके बाद पानी ऐड करके अच्छे से मसालों के साथ मिक्स कर लेंगे।
दो कप इसमें।
उसके बाद सात से आठ मिनट ढककर मीडियम टू लो फ्लेम पे छोड़ देंगे। पहला दो से तीन मिनट मीडियम फ्लेम, उसके बाद एक बार और हम लोग चला लेंगे। उसके बाद हम इसे पाँच से सात मिनट वापस से लो फ्लेम पे छोड़ देंगे। यहाँ पे टोटल मैंने दस मिनट ग्रेवी को पका लिया था। अब ये देखिए मैं ढकना का हटा के आपको दिखाती हूँ, ये हमारी ग्रेवी पूरे तरीके से रेडी हो चुकी है। अब हम क्या करेंगे, जो हमने पकौड़े बनाए थे अरबी के पत्ते को, वो इसमें डाल देंगे और गैस को ऑफ़ कर देंगे। मतलब बॉयल होते टाइम आप इसमें डाल दें, पकौड़े को डालकर उसके बाद गैस को ऑफ़ कर देंगे और 10 मिनट इसे ढककर छोड़ देंगे। और ये हमारी अरबी के पत्तों की सब्ज़ी रेडी हो चुकी है। आप इसे चावल के साथ खाएं, मछली जो खाते हैं ना वो भी भूल जाएंगे, इतना अच्छा टेस्ट आता है इसका। अगर आपको ये वीडियो थोड़ी भी यूज़फुल लगती है तो प्लीज़ एक वीडियो को लाइक कर दीजिएगा और चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बगल में बेल आइकन को प्रेस करना ना भूलें। मिलते हैं हम अपनी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक ले बाय बाय, टेक केयर।